Welcome back traders. आज के इस video में हम देखेंगे कि moving averages के साथ Price Action को कैसे यूज करते हैं। ये Strategy आप किसी भी मार्केट में और किसी भी टाइम फ्रेम पर यूज कर सकते हैं। साथ ही हम आपको बताएंगे कि आप स्टॉप लॉस कैसे लगाएंगे, कहां लगाएंगे और डिफरेंट टारगेट्स के साथ आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे करोगे। ये Strategy पूरी तरह से समझने और सीखने के लिए आपको Price Action के बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर पहले से ही मास्टरी होनी चाहिए, जो कि हम आगे video में भी डिस्कस करेंगे। अगर आपको हमारे सारे videos के पीडीएफ नोट्स और संडेज की लाइव जूम क्लास की लिंक चाहिए तो आप हमारी चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और साथ ही Instagram और Telegram की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, उन पे भी हमें फॉलो कर लेना। चलिए video को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि इस Price Action और moving average strategy में हमें Price Action में क्या यूज करना है और moving averages में क्या यूज करना है और उन्हें यूज करने के रूल्स क्या रहेंगे। Price Action की अगर हम बात करें तो इसमें हम ये सारे कॉन्सेप्ट्स यूज करेंगे: trend trading, support and resistance, bullish engulfing candle जो कि मेरा सबसे फेवरेट कैंडल है, और इसके बाद बियरिश एनगल्फिंग कैंडल जो कि हमें सेल सिग्नल्स प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा जो भी आपको स्ट्रॉन्ग कैंडल्स पता है आप वो भी यूज कर सकते हो और साथ ही में आपको बुल फ्लैग पैटर्न और बियर फ्लैग पैटर्न जो है इसकी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि ये सारे कॉन्सेप्ट्स हम इन trading strategies में यूज करने वाले हैं। अब इतने सारे पॉइंट्स आपको क्यों याद रखने हैं? क्योंकि मार्केट जो है वो हर टाइम डिफरेंटली बिहेव करता है। कभी साइडवेज मार्केट होता है, कभी बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग मार्केट होता है, कभी नॉर्मल मार्केट होता है। तो हर मार्केट में आपकी ये Strategy वर्क करे, इसलिए आपको ये सारे सिग्नल जो है वो ढूंढने पड़ेंगे और इसमें जो आपकी एंट्री है वो हमेशा moving average के नजदीक होगी। और सिमिलरली जब आपकी एंट्री moving average से दूर होगी, फॉर एग्जांपल ये moving average है, हम बाई करेंगे इसके नीचे, जब ये बहुत ज्यादा नीचे होगा तब हम बाइंग का सोचेंगे और इसके जब बहुत ज्यादा ऊपर हो गए तब हम सेलिंग के ट्रेड्स देखेंगे। उसके लिए भी मैं आपको स्ट्रेटजीज बताऊंगा। moving averages की अगर हम बात करें तो moving averages में हम 20, 50 या 200 सिंपल moving average या एक्सपोनेंशियल moving average use करेंगे। मैं यहाँ पर personally simple moving average use करूंगा, आप चाहे तो ईएमए भी यूज कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है कि 50 और 200 सिंपल moving average में से सबसे ज्यादा प्राइसेस किस moving average की रेस्पेक्ट कर रहे हैं, तो वो वाली आपको अपने चार्ट पे रखनी है। फॉर एग्जाम्पल किसी जगह आपको दिखेगा कि 20 moving average की प्राइसेस ज्यादा रेस्पेक्ट कर रहे हैं, इसी पे आ रहे हैं, तो उस वक्त आप Strategy में 20 moving average ही यूज करोगे। किसी जगह आपको चार्ट पे दिखेगा कि 50 moving average की ज्यादा रेस्पेक्ट हो रही है, तो उस चार्ट में 50 moving average हम यूज करेंगे और सिमिलरली 200 डे के लिए भी यूज होगा। और बाद में हम देखेंगे कि इनको कॉम्बिनेशन में भी कैसे यूज करते हैं। फिलहाल हम एक moving average use करेंगे जो कि मोस्टली या तो 20 होगी या तो 50 होगी। और इसके बाद यहाँ पर जो स्ट्रैटेजीज रहेंगी वो होगी कि आपको सबसे पहले देखना है रीटेस्ट Strategy. रीटेस्ट Strategy क्या होती है? सिंपली बात है, अगर ये एक moving average है और प्राइसेस में सबसे पहले मुझे ट्रेंड देखना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस, वो चीजें तो मैं देखूंगा ही देखूंगा। फॉर एग्जाम्पल मुझे दिख रहा है प्राइसेस अप ट्रेंड में है और प्राइसेस जो है वो सीधे ही बड़ा मोमेंट देकर इस moving average को डायरेक्टली क्रॉस कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम बाइंग के ट्रेडर्स नहीं बना सकते। यहाँ पर आपको रीटेस्ट का वेट करना होगा, फिर इनमें से जो भी सिग्नल आपको मिलेगा उस सिग्नल के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप बाइंग कर सकते हो। और यहाँ पर इस Strategy में जो आपका टारगेट होता है वो वन is to to या वन इस टू थ्री होता है। बाद में मैं आपको बताऊंगा कि स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे करते हैं, कब हम ब्रेक इवन पे निकलते हैं और कब हमें बड़े टारगेट्स के लिए जाना पड़ता है। और सिमिलरली हम देखेंगे कि अगर मूविंग एवरेज की तरफ बड़ा मोमेंट आएगा तो उस वक्त हमारे ट्रेड्स किस तरीके से होंगे। फॉर एग्जाम्पल ये मूविंग एवरेज है और प्राइस ऊपर से बहुत ज्यादा नीचे आ रहे हैं, तो क्या उस वक्त हम डायरेक्टली इस मूविंग एवरेज पे बाय करेंगे? तो उसका भी मैं आपको सोल्यूशन दूंगा, क्या करना है, कैसे करना है। और सिमिलरली अगर प्राइसेस इसी मूविंग एवरेज पे छोटे मूवमेंट्स देख रहे हैं तो उस वक्त क्या करना है। ओवरऑल हम इस Strategy में देखेंगे कि हर मार्केट कंडीशन में आप इस Basic Price Action के साथ इन मूविंग एवरेजेस को कैसे यूज कर सकते हो और इन स्ट्रैटेजीज की जो वर्किंग प्रोबेबिलिटी रहेगी वो 70 से 85% के दरमियान रहेगी। यहाँ पर डिपेंड करेगा कि आपको इस Price Action की नॉलेज कितनी है। यहाँ पर मेन पॉइंट ये है कि मैं Price Action को कंफर्म करने के लिए इन मूविंग एवरेजेस का यूज कर रहा हूं और मेरी एंट्री इस मूविंग एवरेज के करीब ही बने तभी यूज कर रहा हूं। यहाँ पर मैं बिल्कुल भी ये नहीं कह रहा हूं कि हम मूविंग एवरेज को कंफर्म करने के लिए Price Action का यूज करते हैं। तो Price Action जो है वो सबसे मेन चीज है और इसी पे हम सबसे ज्यादा फोकस करते हैं, तो ये चीज आपको याद रखनी है। चलिए अब हम एक एक करके इन सारी स्ट्रैटेजीज को देखेंगे। उससे पहले मैं आपको इन चीजों के थोड़े जो है वो रिवीजन देता हूं कि ट्रेंड क्या होता है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो मैं जल्दी जल्दी से इसका एक क्विक रिवीजन आपको देता हूं। तो Price Action में सबसे पहले हम trend trading सीखेंगे, इसका मैं एक क्विक रिवीजन दूंगा यहाँ पर। तो आपको पता होगा कि मार्केट में तीन तरह के ट्रेंड है, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज ट्रेंड। यहाँ पर ज्यादा फोकस हम अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड पे ही करेंगे। अप ट्रेंड में क्या होता है कि हायर हाइज और हायर लोज की क्रिएशन होती है और जब भी आपको दिखे कि इस हायर हाइज या हायर लोज का ब्रेकडाउन हो रहा है, यानी कि ये स्ट्रक्चर जो है वो टूट रहा है, तब हम एक ट्रेंड रिवर्सल का ट्रेड देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखते हो high, higher high, higher high, उसके बाद लोअर हाई यहाँ पर बना, तो ये एक ट्रेंड रिवर्सल का साइन है। सिमिलरली अगर आपको दिख रहा है कि डाउन ट्रेंड में लोअर हाइज और लोअर लोज का पैटर्न बन रहा है तो वो ट्रेंड कंटिन्यूएशन होगा। और इसका रिवर्सल कैसे होता है, जब आपको दिखे कि मार्केट में यहाँ पर हायर लोज बन रहे हैं। तो शॉर्ट में याद रखना है, जब भी मार्केट बहुत ज्यादा नीचे आएगा वहां पर हम हायर लोज की क्रिएशन देखते हैं और जब भी मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर जाएगा तो ट्रेंड रिवर्सल को ट्रेड करने के लिए हम वहां पर लोअर हाइज का पैटर्न देखते हैं। तो ये चीजें आप पूरा बेसिक से लेकर एडवांस तक सीख सकते हो हमारे Price Action के तीन घंटे के video में, जो कि Basic Price Action है, उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। इसके बाद आता है support and resistance. Support and resistance का सिंपल रूल है, जहां पर आपको दिखे कि मोस्ट नंबर ऑफ टच हो रहे हैं वहां पर आपको एक रेजिस्टेंस ड्रा करना है ऊपर की तरफ, और जहां पर आपको दिखे नीचे की तरफ मोस्ट नंबर ऑफ टच बन रहे हैं तो वहां पर आपको एक सपोर्ट ड्रा करना है। सिंपल रूल है, इस पे भी हमारा एक पूरा video है तो वो आप जरूर देख सकते हैं। इसके बाद आता है बुलिश एनगल्फिंग कैंडल और bearish engulfing candle. Bullish engulfing candle की हम अगर बात करें तो ये ज्यादातर आपको दिखेगा जब प्राइस बहुत ज्यादा नीचे आएगा तो ये सपोर्ट पे बनेगा, उसके बाद प्राइसेस जो है वो ऊपर जाते हैं। या आपको ये जब दिखे कि प्राइस ऊपर जा रहा है फिर एक पुल बैक आ रहा है, उसके बाद जो है प्राइसेस ऊपर जाएंगे। यहाँ पर भी आपको ये दिखेगा ट्रेंड रिवर्सल के दौरान बनेगा, फ्लैग पैटर्न के दौरान बनेगा। तो ये सिंपली कैसा होता है, पहले एक छोटा सा रेड कैंडल होता है, उसके बाद एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनता है, जो कि इस रेड कलर की बॉडी को पूरा एनगल्फ कर लेता है और इसके बनने के बाद हम यहाँ पर बाइंग के ट्रेड करते हैं। और सिमिलरली इसका अपोजिट वर्जन होता है सेलिंग के लिए, जिसको हम कहते हैं bearish engulfing candle. Bearish engulfing candle में सबसे पहले एक ग्रीन कैंडल होता है और उस ग्रीन कैंडल को पूरा एनगल्फ करता है एक रेड कैंडल। इसके बनने के बाद हम जो है वो सेलिंग का ट्रेड करते हैं। फिर से मैं आपको रिपीट यहाँ पर करूं कि ये ज्यादातर कहाँ बनते हैं, एक जब प्राइस ऊपर जाता है फिर एक पुल बैक आता है, यहाँ पर इसके ज्यादा बनने के चांसेस होते हैं। अगर कंटिन्यूएशन में बन रहा है सीधे ही तो यहाँ पर ये वैलिड नहीं होता है। सिमिलरली जब प्राइस बहुत ज्यादा नीचे आएगा उसके बाद बनने के चांसेस होते हैं, यानी कि ये सपोर्ट पे बनता है, रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट पे बन सकता है, मार्केट के बॉटम पे बन सकता है, हायर लोज पे बन सकता है, लोअर हायर्स पे बन सकता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो एंट्री है आप ले सकते हो। इसके बाद अगर हम फ्लैग पैटर्न्स की बात करें तो फ्लैग पैटर्न में सबसे पहले आता है bull flag pattern. Bull flag pattern एक अप ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, यानी कि इसमें सबसे पहले बाइंग होती है और ये इस बाइंग को कंटिन्यू रखने में हेल्प करता है। इसमें क्या होता है, आपको दो या दो से ज्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल्स दिखेंगे और उनके रिट्रेसमेंट में या पुल बैक में छोटे छोटे रेड कैंडल्स आते हैं। हम इन रेड कैंडल्स पे एक ट्रेंड लाइन मार्क करते हैं और जैसे ही उस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है with the help of a green candle, हम यहाँ पर बाइंग की पोजीशंस बनाते हैं। हमारा जो एसएल होता है वो इस ग्रीन कैंडल के नीचे या पिछले रेड कैंडल के लो पे होता है, उससे थोड़ा नीचे भी आप रख सकते हो। और यहाँ पर जैसे ही ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है हमारा जो टारगेट होता है वो वन इस टू टू या वन इस टू थ्री होता है। और इसका जो दूसरा फॉर्म है उसमें क्या होता है कि बड़े दो तीन ग्रीन कैंडल्स बनते हैं और इसके बाद एक ही रेड कैंडल बनता है। यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइन मार्क नहीं करनी है, यहाँ पर आपको एक रेजिस्टेंस मार्क करना है। जैसे ही आपको दिखे कि रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हो रहा है तो यहाँ पर भी आप जो है फिर बाइंग का ट्रेड ले सकते हो। आपका एसएल पिछले रेड कैंडल के नीचे रहेगा और आपका जो यहाँ पर भी टारगेट है वो वन इस टू टू या वन इस टू थ्री रहता है। यहाँ पर आपको ये चीज याद रखनी है कि ये जो बुल फ्लैग पैटर्न है वो अप ट्रेंड की कंटिन्यूएशन में इस तरह से बन सकता है, या तो अगर डाउन ट्रेंड में ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है तो ये हायर लोज की क्रिएशन के बाद ही बनता है। तो ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। बहुत ज्यादा इसकी वर्किंग प्रोबेबिलिटी है, तभी ये सारी चीजें हम मिला के इन मूविंग एवरेजेस के साथ यूज करेंगे तो फिर आप देख सकते हो कि आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी की एक्यूरेसी कितनी ज्यादा हो जाएगी। फिर आप चाहे किसी भी टाइम फ्रेम पे ट्रेड करो, किसी भी चार्ट को ट्रेड करो, तो आपके जो प्रॉफिटेबल बनने के चांसेस है वो ज्यादा रहेंगे। यहाँ पर लेकिन एक ही शर्त रहेगी, आपको अपने डिसिप्लिन को फॉलो करना पड़ेगा। तो अब हम सीधे ही इस स्ट्रैटेजी को अपने चार्ट पे देखेंगे और देखेंगे कि इसकी वर्किंग प्रोबेबिलिटी कैसी है और इसको एग्जीक्यूट कैसे करना है। जो भी यहाँ पर मैंने रूल्स बताए आप इनके नोट्स बना सकते हैं और जैसे जैसे मैं इसको चार्ट पे एग्जीक्यूट करूंगा आप उनको साथ साथ लिख सकते हैं कि मैं यहाँ पर क्या देख रहा हूँ, कौन सी स्ट्रैटेजी मैं कब देखता हूँ और किस हिसाब से मैं मूविंग एवरेज को डिफरेंट मार्केट कंडीशन में यूज कर रहा हूँ। आप ऑलरेडी देख सकते हो कि मैंने अपने चार्ट पर तीन मूविंग एवरेजेस ड्रा करके रखी है। जो यहाँ पर ये आप ग्रीन कलर की लाइन देख रहे हो ये है 20 डेज सिंपल moving average और इसके बाद जो आप ये पिंक कलर की लाइन देख रहे हो, ये है 50 डेज सिंपल moving average और ये जो ब्लैक कलर की लाइन है ये है 200 डेज सिंपल moving average. आप चाहे तो एक्सपोनेंशियल moving average भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं पर्सनली जो है वो सिंपल moving average ही यूज करता हूँ। इसके बाद आपको अपना पहला स्टेप जो है वो यहाँ पर यूज करना है। वो क्या था कि आपको देखना है कि कौन सी moving average की ज्यादा रेस्पेक्ट हो रही है। आपको चार्ट में पीछे भी देखना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो मैं देख रहा हूँ कि मोस्टली यहाँ पर इस 20 moving average की बार बार रेस्पेक्ट हो रही है। प्राइसेस इस 50 moving average पर नहीं आ रहे हैं, 200 moving average पर तो बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। तो इस वक्त मैं यहाँ पर क्या करूंगा कि ये जो 50 moving average है और ये जो 200 डेज सिंपल moving average है, इनको मैं अपने चार्ट से हटा दूंगा, क्योंकि मुझे इनकी अभी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इनकी रेस्पेक्ट चार्ट जो है वो नहीं कर रहा है। लेकिन आपको कभी कभार जो है वो सिचुएशंस में दिखेगा कि प्राइस जो है वो एक साथ दो moving average की रेस्पेक्ट कर रहा है, दो की रेस्पेक्ट कर रहा है, तो आपको दोनों को अपने चार्ट पे रखना है। लेकिन अगर आपको दिख रहा है कि तीन moving average की रेस्पेक्ट हो रही है एक साथ, तो आपको समझ जाना है कि मार्केट साइडवेज रहने वाला है। ये कुछ रूल्स है जो आपको याद रखने हैं, तो इससे आपकी जो Trading है वो नेक्स्ट लेवल बन जाएगी। तो यहाँ पर अब हम अपनी टेस्टिंग जो है वो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि गोल्ड का चार्ट जो है वो मैंने वन आवर पे खोला है और इस वक्त इस पे सिर्फ 20 डेज moving average है, क्योंकि इसी की रेस्पेक्ट हो रही है। तो अब हम इसी पे अपनी जो भी स्ट्रैटेजीज और जो भी रूल्स हमने सीखे हैं उनको अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्राइसेस जो है वो इस moving average के आसपास कंटिन्यूअसली थे और यहाँ से एक शार्प कैंडल जो है वो ऊपर की तरफ बना है, क्योंकि हम डायरेक्टली इन कैंडल्स में जो है वो नहीं घुसते हैं। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, मैं एक फ्लैग पैटर्न बनने का वेट करूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक फ्लैग पैटर्न जो है वो बना है, जो कि एक बुल फ्लैग पैटर्न है। तो यहाँ पर मेरी एक वैलिड एंट्री जो है वो हो रही है। तो यहाँ पर मैं अपनी लॉन्ग पोजीशन बनाऊंगा और मेरा जो स्टॉप लॉस है वो या तो यहाँ इस स्विंग के नीचे रहेगा या मैं बेहतर स्टॉप लॉस जो है वो इस moving average के नीचे ही रखूंगा। और आपका जो टारगेट है, जैसे कि मैंने आपको बताया है, वो मिनिमम वन इस टू रहता है। तो यहाँ पर हमारा वन इस टू का टारगेट आ रहा है और जो मैक्सिमम टारगेट मैंने आपको बोला है वो वन इस टू थ्री है, और जो कि हमारा यहाँ पर आ रहा है। तो आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस के और एक रूल मैं सिखा दूं, अगर आपको दिख रहा है कि आपका टारगेट वन इज टू वन में हिट हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको अपने इस स्टॉप लॉस को अब वन बाई टू करना है। इसका मतलब अगर आपने नॉर्मली दस पॉइंट का स्टॉप लॉस रखा है, अब आप दस पॉइंट का स्टॉप लॉस नहीं ले सकते। अब आप क्या काम करोगे, अब आपको स्टॉप लॉस पांच ही पॉइंट का रखना है। तो आपको मैं लाइन्स की हेल्प से दिखाता हूं। तो इस वक्त मेरा जो वन इज टू वन का ट्रेड है वो यहाँ पर कहीं आ रहा है, तो यहाँ पर मैं एक रेजिस्टेंस की लाइन मार्क करूंगा। इसके बाद अगर मैं वन इज टू टू की बात करूं तो वो यहाँ पर आ रहा है, और सिमिलरली अगर मैं वन इज टू थ्री की बात करूं तो वो यहाँ पर आ रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपल सा रूल है, अगर वन इज टू वन तक आपके प्रॉफिट्स आ रहे हैं तो आपको अपने स्टॉप लॉस को हाफ कर देना है, या मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको स्टॉप लॉस के साथ छेड़ना नहीं है अगर आप बड़े टारगेट्स लेते हो। और जैसे ही आपका वन इज टू टू का टारगेट हिट होगा, या तो आपको इसको ब्रेक इवन पे लाना है, एज ए बिगनर ट्रेडर और एज ए एडवांस लेवल का ट्रेडर आपको इसको वन बाई टू पे रखना है। और जैसे ही आपका target one is to three hit होगा, आपको या तो अपने स्टॉप लॉस को आप वन इस टू पे रखना है या तो इस वन इस टू वन पे रखना है। इससे क्या होगा कि जब भी आपके प्रॉफिट्स होंगे, आपके बड़े प्रॉफिट्स होंगे और आपके जो लॉसेज होंगे वो लिमिटेड रहेंगे। इस Strategy की यही खास बात है। और स्टॉप लॉस आप किसी भी Strategy में यूज करो, यही तरीका रहता है स्टॉप लॉस लेने का। तो अब हम देखते हैं कि आगे हमारे ट्रेड में हुआ क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा वन इज टू वन जो है वो हिट हो चुका है। तो यहाँ पर अब मैं क्या कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने आपको कहा अगर आप एक बिगनर हो तो अब आप अपने स्टॉप लॉस को हाफ कर दोगे, यानी कि यहाँ पर रखोगे। लेकिन अगर आप एक एडवांस लेवल के ट्रेडर हो तो कोई भी जरूरत नहीं है इस स्टॉप लॉस के साथ छेड़ने की। तो फिलहाल एज ए बिगनर मैं देख रहा हूँ यहाँ पर, तो मैं अपने स्टॉप लॉस को हाफ कर रहा हूँ। आगे हम देखते हैं क्या हुआ है ट्रेड में। तो आप देख सकते हो यहाँ पर अब हमारा वन इज टू टू भी हिट हुआ है। एज ए बिगनर ट्रेडर आप इसको अब यहाँ पर ब्रेक इवन पे ला सकते हैं, या तो आप बुक भी कर सकते हैं। एज ए बिगनर मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको वन इज टू टू पे बुक करना चाहिए, क्योंकि इससे बड़े टारगेट्स पकड़ने के लिए आपको एक एक्सपीरियंस होनी चाहिए, आप में पेशेंस होना चाहिए और आप में होल्डिंग कैपेसिटी होनी चाहिए, जो कि मोस्टली बिगनर जो है वो लैक करते हैं। इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप वन इज टू पे बुक करें, लेकिन as a advance level trader आप वन इज टू थ्री के लिए भी जा सकते हैं। अब देखते हैं कि आगे इस ट्रेड में क्या हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा वन इज टू थ्री भी हिट हुआ है। फॉर एग्जाम्पल आप वन इज टू थ्री के बाद अपने ट्रेडर्स को ट्रेल करना चाहते हो तो आप कैसे करोगे? आपको सीधे काम करना है कि अपने स्टॉप लॉस को अब आपको वन इज टू टू पे लाना है, और जैसे ही वन इज टू फोर होगा आपको वन इज टू थ्री पे लाना है। सिमिलरली वन इज टू फाइव पे जाएगा तो आपको अपने स्टॉप लॉस को वन इज टू फोर पे ले जाना पड़ेगा। तो ये एक सिंपल रूल रहेगा जिससे आपके बड़े टारगेट्स हो ये आने के चांसेस बहुत ज्यादा रहेंगे और आपके जो लॉसेस है वो बहुत ज्यादा कम रहेंगे। और एक बात, Strategy को अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है, आपको सारे रूल्स को अच्छे से फॉलो करना है। तो ये पहला ट्रेड जो है वो हमारा सक्सेसफुल हुआ है। अब हम आगे देखेंगे कि ट्रेड में क्या हुआ है। अब देखिए प्राइसेस जो है वो मूविंग एवरेज से बहुत ज्यादा दूर है, तो कोई भी बाइंग करने की जरूरत नहीं है अगर आप पहले से ही ट्रेड में नहीं थे। तो आगे देखते हैं, आप देख सकते हैं कि डायरेक्टली प्राइसेस जो है वो मूविंग एवरेज पे आ चुकी है। यहाँ पर आप डायरेक्टली बाई नहीं कर सकते जब तक ना आपको कोई सिग्नल मिले, बाई या सेल नहीं करना है। अब देखो यहाँ पर प्राइसेस जो है वो रुक रहे हैं, धीरे धीरे जा रहे हैं। अब इसके बाद देखो यहाँ पर एक एनगल्फिंग बुलिश कैंडल मुझे यहाँ पर मिल रहा है। इन चार कैंडल्स के बाद एक एनगल्फिंग बुलिश कैंडल मिल रहा है, तो यहाँ पर मेरी एक एंट्री जो है वो ट्रिगर हो रही है। तो यहाँ पर भी मैं अब अपनी लॉन्ग पोजीशन बना सकता हूँ। यहाँ पर मैं अपनी एंट्री करूंगा और मेरा स्टॉप लॉस जो है वो इस मूविंग एवरेज के थोड़ा सा नीचे रहेगा, क्योंकि ये एक सेफ स्टॉप लॉस रहता है। तो अब मेरा जो टारगेट होगा ये यहाँ पर वन इज टू वन आ रहा है, इस पे मैं लाइन को ड्रा करूंगा, यानी कि अगर यहाँ पर आया तो मैं अपने स्टॉप लॉस को हाफ कर दूंगा। और इसके आगे देखिए तो यहाँ पर मेरा वन इज टू टू का टारगेट आ रहा है, और इसके बाद की बात करें तो मेरा वन इज टू थ्री का टारगेट यहाँ पर कहीं आ रहा है। तो सिंपल सा रूल जैसे कि मैंने आपको स्टॉप लॉस का सिखाया और ट्रेलिंग का सिखाया, वही आपको यूज करना है। अब हम आगे देखते हैं कि इस ट्रेड में हमारे साथ क्या हुआ है। तो आप देख सकते हो कि प्राइसेस जो है वो कंटिन्यू शूट अप कर चुके हैं और वन इज टू वन टारगेट हमारा हिट हुआ है। अगर one is to one target hit हुआ है एज ए बिगनर आपको स्टॉप लॉस को हाफ करना है, as a advance level trader अभी आपको नहीं छेड़ना है। इसके बाद देखो वन इज टू टू भी यहाँ पर हिट हो चुका है। अब यहाँ पर लॉस लेने का कोई भी सवाल नहीं बनता है। अब आप देख सकते हो इस चार्ट में प्राइस जो है वो क्विकली हमारे वन इस टू थ्री टारगेट तक हिट हुए, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस रह गई। तो आप चाहे तो बुक कर सकते हैं, नहीं तो आप फिर से इसके लिए वेट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं आगे क्या हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब हमारा ये वन इस टू थ्री का टारगेट जो है वो हिट हुआ है। साथ में आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी एक ट्रेड जो है वो ट्रिगर हो रहा था, लेकिन अगर आप पहले से ही ट्रेड में हो तो यहाँ पर इस एंट्री को लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो सिंपल सी बात है, आपको इन सिंपल रूल्स को यूज करना है। तो आप देखोगे कि आप जितना भी इसको आगे बैक टेस्ट करोगे तो आपके प्रॉफिटेबल बनने के चांसेस रहेंगे और आपकी एक्यूरेसी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन आप देखो मैं यहाँ पर डिसिप्लिन को फॉलो कर रहा हूँ, कोई भी इमोशंस को बीच में नहीं ला रहा हूँ। तो अब हम आगे देखते हैं चार्ट में क्या हो रहा है। अब देखो प्राइसेस जो है वो यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पर एक बुलिश एनगल्फिंग टाइप कैंडल बना रहे हैं। तो इस बुलिश एनगल्फिंग टाइप के बाद आप एंट्री कर सकते हो। वैसे यहाँ पर उतनी भी ज्यादा वैलिड नहीं होगी, क्यों? क्योंकि प्राइस बहुत ज्यादा ऊपर गए और फिर डायरेक्टली नीचे आ गए। अब देखो मैंने आपको समझाया था जब प्राइस बहुत ज्यादा ऊपर जाएगा तब हम लोअर हाईएस्ट की क्रिएशन पे सेल करते हैं, यानी कि यहाँ पर मैं डायरेक्टली सेल भी नहीं कर सकता था क्योंकि आपको रूल्स को फॉलो करना होगा। तो सिंपल सा रूल यही रहेगा, जब मूविंग एवरेज से बहुत ज्यादा प्राइसेस दूर जाएंगे ऊपर की तरफ तो आप सिर्फ सेल कर सकते हैं लोअर हाईएस्ट की क्रिएशन पर, और इसमें भी जब आपको यहाँ पर एक बियरिश एनगल्फिंग कैंडल दिखेगा तो ये सेलिंग एंट्री इस Strategy के हिसाब से नहीं ली जा सकती थी। अब हम आगे देखते हैं चार्ट में क्या हुआ है। देखो यहाँ से फिर से एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बन रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने ये एंट्री ले ली, अगर आप अवेलेबल है तो ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस नीचे रहेगा और मेरा जो टारगेट है पहला वन इस टू टू ये रहेगा और फिर आप वन इस टू थ्री के लिए भी जा सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं क्या हुआ इस चार्ट में। अब देखो यहाँ पर इस चार्ट में जो है वन इस टू वन पे हमारा टारगेट जो है वो पहले हिट हुआ और इसके बाद हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ। आप देखो डायरेक्टली कैंडल जो है वो नीचे की डायरेक्शन में आया और हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो ये स्टॉप लॉस हिट होना मार्केट में नॉर्मल सी बात है, कोई भी मसला नहीं होता है स्टॉप लॉस लेने से। लेकिन यहाँ पर एक ही उसूल रहेगा, आपको अपने लॉसेस जो है वो लिमिटेड रखने पड़ेंगे। जिस हिसाब से यहाँ पर मैंने आपको लॉसेस समझाए उसी हिसाब से एग्जैक्टली आपको लॉसेस लेने। दुनिया का कोई भी ऐसा ट्रेडर नहीं है जो दस में से दस ट्रेड सही करेगा या सौ में से सौ ट्रेड सही करेगा। जो भी आप एडवांस लेवल का ट्रेडर देखोगे उसकी मैक्सिमम एक्यूरेसी जो है वो सेवेंटी से एट्टी परसेंट ही होती है, इससे ज्यादा एक्यूरेसी नहीं हो सकती। मार्केट में लॉस भी होता है। चलो इस स्टॉप लॉस को हम एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो हमारा लॉस है वो कितना हुआ होगा, क्योंकि वन इस टू वन हिट हुआ तो यहाँ पर हाफ आपका स्टॉप लॉस जो है वो गया होगा एज ए बिगनर ट्रेडर। लेकिन अगर आप एक एडवांस लेवल के ट्रेडर हो तो आपका पूरा स्टॉप लॉस गया होगा। अब हम आगे देखते हैं इसी ट्रेड में क्या हुआ है। देखो प्राइसेस जो है वो अब नीचे आ रहे हैं, नीचे आ रहे हैं। क्या मैं यहाँ पर सेलिंग का ट्रेड एग्जीक्यूट करूंगा? सिंपल सा आंसर रहेगा नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि मार्केट जो है वो अप ट्रेंड में है और मार्केट को अगर नीचे आना होगा तो उसको लोअर हाईएस्ट की क्रिएशन करनी होगी। लेकिन अगर मैं यहाँ पर देखूंगा तो ये एग्जैक्टली वापस आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो इस चीज को आपको अवॉइड करना है। तो अब हम आगे देखते हैं कि चार्ट में क्या हुआ है। पहले आपको ध्यान देना है कि अगर प्राइसेस जो है वो बहुत ज्यादा नीचे आते हैं मूविंग एवरेज से तो हम हायर लोज की क्रिएशन पे बाई करते हैं। अगर वैसा कोई सिनेरियो नहीं बनेगा तो सिंपल सा बाकी जो रूल्स है रीटेस्ट का, बुलिश एनगल्फिंग का, वही आपको यूज करने हैं। तो आगे हम देखते हैं कि चार्ट में क्या हुआ है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो एक बड़ा सा कैंडल जो है बना है, इसने सीधे ही इस मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट दे दिया है। क्या आप डायरेक्टली यहाँ पर बाई करोगे? तो सिंपल सा आंसर रहेगा, ऐसे हम बाई नहीं करेंगे। जैसे कि मैंने आपको रूल सिखाया, यहाँ पर बाइंग का सिनेरियो रहेगा कि ये हायर लोज की क्रिएशन करेगा या तो इस मूविंग एवरेज का एक रीटेस्ट देगा, फिर उसके बाद हम बाई कर सकते हैं। तो आगे हम देखते हैं एक यहाँ पर बुल फ्लैग पैटर्न बन रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक ही रेड कैंडल आया है इस बड़े से ग्रीन कैंडल के बाद, तो यहाँ पर हमारी बाइंग की एंट्री जो है वो ट्रिगर हो रही है। अब हम अपनी लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। मेरा स्टॉप लॉस इस कैंडल के नीचे रहेगा और मेरा जो टारगेट है सिंपली वन is to to या वन is to three रहता है। ये रहा वन is to two target और ये रहा हमारा वन is to three target. अब हम देखते हैं कि आगे इस ट्रेड में क्या हुआ है। अब देखो प्राइसेस नीचे आए, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और फिर ये डायरेक्टली जो है वो ऊपर की डायरेक्शन में गया है और यहाँ पर हमारा जो टारगेट है वो इसने हिट किया है। तो यहाँ पर मैंने इस Strategy को कंटिन्यूअस एक चार्ट पे ट्राई किया है। इसी तरीके से आप मल्टीपल चार्ट्स देख सकते हो और उन पे इन स्ट्रैटेजीज को बैक टेस्ट कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप इस Strategy को बार बार बैक टेस्ट कर सकते हो। देखो स्टॉप लॉस भी हिट होते हैं। यहाँ पर देखो मैंने चार ट्रेड किए, चार में से मेरा एक स्टॉप लॉस जो है वो हिट हुआ है, तो कोई मसला नहीं रहता है। मैंने जैसे आपको समझा है, स्टॉप लॉस हिट होना बुरी बात नहीं होती है। इसी तरह से आपको इन स्ट्रैटेजीज को रूल्स के साथ अपने चार्ट पे बैक टेस्ट करना है। फिर से मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर इंडिकेटर के बेस पे ट्रेड नहीं कर रहा हूं, मैं moving average as a indicator use कर रहा हूं अपने Price Action को कंफर्म करने के लिए। मेन मकसद मेरा यहाँ पर भी Trading का Price Action ही है, क्योंकि Price Action जो है वो एक लीडिंग टेक्निक है ट्रेड करने की, तो हम उसी को ज्यादातर यूज करते हैं। अगर मैं इंडिकेटर यूज करता भी हूँ या सिखाता भी हूँ, उसके पीछे मेरा मेन मकसद यही होता है कि मैं Price Action को कंफर्म करने के लिए इंडिकेटर यूज करता हूं, ना कि इंडिकेटर को कंफर्म करने के लिए हम Price Action को देखते हैं। तो ये चीज आपको अपने दिमाग में बिठा लेनी है। तो अगर आप Price Action बेसिक से लेकर एडवांस तक सीखना चाहते हो तो यहाँ पर तीन घंटे का ये Price Action का कोर्स है जो कि हमारे YouTube चैनल पे अवेलेबल है। इससे आपका सारा का सारा Basic Price Action क्लियर हो जाएगा। और एडवांस Price Action सीखने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में कोर्स की लिंक रखी है, तो आप उसको भी चेक कर सकते हैं। लेकिन आप तभी वो परचेज करिएगा जब आपको Basic Price Action पे मास्टरी होगी, क्योंकि उस एडवांस लेवल के कोर्स में किसी भी बेसिक चीज़ को डिस्कस नहीं किया गया है। चलिए आज के video के लिए इतना काफ़ी था। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये video भी पसंद आया होगा। चलो मिलते हैं अगले video में।